हाय फ्रेंड, मैं हूँ प्रियंका और मेरे चैनल कुकिंग मुकिंग में आपका स्वागत है। आज मैं आपके सामने ज्वार के आटे का ऐसा सिर्फ पाँच मिनट में बनने वाला नाश्ता लेकर आई हूँ जो आपको बहुत ही पसंद है और इसको अपने किचन में एक बार ज़रूर बनाइए और सबको ज़रूर खिलाइए। चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी। यहाँ पर मैंने हरा धनिया, हरी मिर्ची और अदरक लिया है और इसका एक पेस्ट बना लिया है। अब मैंने एक ज्वार के आटे को दो कप लिया और जो पेस्ट बनाया था वो मैंने इसमें डाल दिया है। साथ में मैंने कुछ मेथी की पत्तियों को धोकर साफ करके बारीक काट कर इसमें चॉप करके डाल दिया। अब यहाँ पर मैंने थोड़ी सी हींग, जीरा, सौंफ, तिल, अजवाइन और ये नमक, इन सबको अच्छे से मिक्स कर दिया है। अच्छे से मिक्स करने के बाद जितना पानी हमें लगेगा हम उसको ऐड करेंगे। मिक्स इसलिए करना है कि मेथी में कुछ पानी है वो ज्वार का आटा अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। अब जिसमें मैंने पेस्ट बनाया था उसी जार में पानी लेकर इससे आटे को गूँथ रही हूँ। यहाँ पर मुझे जो आटा गूँथना है वो ना तो बहुत ज़्यादा टाइट हो ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो, मीडियम डो बनना चाहिए। और यहाँ पर हमें ज़्यादा पानी की आवश्यकता भी नहीं पड़ती है। सबसे अच्छी बात है इस आटे को हमें ज़्यादा देर के लिए रखना भी नहीं पड़ता है, तुरंत इस आटे को गूँथो और अपनी रेसिपी को बना लो। जितना पानी ज़रूरत है हम उतना ही थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ नहीं डाल रहे हैं और आटे को गूँथ लेते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी है, आप इसको ज़रूर एक बार अपने घर में ट्राई करें और बताएं मुझे कमेंट करके कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी है। देखिए मैंने आटा गूँथ लिया, ये ना तो बहुत ज़्यादा टाइट है ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। अब हमें इसको ढककर नहीं रखना है, तुरंत ही इसकी muthiya, जिसे कहते हैं muthiya बना लेना है। यहाँ पर मैं ये शेप दे रही हूँ, आप चाहें तो गोल मठरी की तरह भी दे सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे। यहाँ पर मैं मुट्ठी की तरह में शेप दे रही हूँ। इस तरह से मैंने सारी बना कर रख ली है इसमें। देखिए आप, मैंने इसमें बना लिया है। और अब हमने एक कढ़ाई ली है और कढ़ाई में जो भी आपका खाने वाला तेल है वो मैंने इसमें ले लिया है। यहाँ पर हम इनको डीप फ्राई करेंगे। और देखिए हमारी कढ़ाई हो गई है। अब जो भी हमने muthiya jwar के आटे की बनाकर रखी थी वो हम इसमें डीप फ्राई कर लेते हैं, और वो भी लो फ्लेम पर। हमें बहुत हाई फ्लेम नहीं रखनी है, मीडियम चलेगी। हमें इतना इसको फ्राई करना है जब तक कि ये अंदर से सॉफ्ट और बाहर से कुरकुरा क्रंची ना हो जाए। देखिए अब हम इनको लो फ्लेम पर अच्छे से डीप फ्राई कर लेते हैं जब तक ये ब्राउन ना कलर का हो जाए, और बीच-बीच में इनको ज़रूर पलटते रहिए।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो अपने फैमिली या फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए, जिससे मेरी जो भी आने वाली वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें और आप मेरी वीडियो को देखते रहें। इसी तरह मेरे से कांटेक्ट बनाकर रखते रहिए और आपका हमेशा सपोर्ट मेरे को रहा है और आगे भी मैं चाहती हूँ कि मिलता रहे। इसीलिए आप प्लीज़ मेरी वीडियो को देखिए और पसंद कीजिए। यहाँ पर देखिए अच्छे से जब तक फ्राई करना है, जब तक ये ब्राउनिश कलर के ना हो जाए। ये बहुत ही अच्छा और टेस्टी नाश्ता है, बहुत ही झटपट बन जाता है और आप ये मॉर्निंग में या फिर दोपहर के नाश्ते में भी इसको बना सकते हैं, या आपके यहाँ कोई भी मेहमान आ जाए अचानक और आपके पास कुछ भी ऑप्शन ना हो तो आप इनको ज़रूर बनाकर उनको खिलाइए, सभी को बहुत पसंद आएगा। देखिए कितने अच्छे से फ्राई हो गए हैं। ये मेरा एक बैच रेडी हो गया है। अब मैं दूसरा बैच इसी तरह से फ्राई कर लूँगी। ये देखिए ये बैच रेडी हुआ है। आपको आवाज़ सुनाकर भी बताऊँगी ये कितने क्रंची हैं दोनों तरफ से, और अंदर से तोड़ने पर देखिए खस्ता है और अंदर से कितना सॉफ्ट है। इस तरह से मैंने सेकंड बैच भी अच्छे से डीप फ्राई कर लिया है। Thank you for watching my video.